सो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। यूपी टेट और सी टेट परीक्षा के मनोविज्ञान, psychology of learning and development, इस विषय के 30 नंबर के प्रश्न आते हैं और इसी टारगेट साथ कि 30 में 30 पाना है, हम एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। इसमें हम क्या करेंगे, पिछले 10 सालों के यूपी टेट और सी टेट के जितने भी मनोविज्ञान से क्वेश्चंस आए हैं उसको वन बाय वन साथ मिलकर सॉल्व करने वाले हैं बड़े ही आसान तरीके से। तो इसी क्रम में आज पहला क्लास है और चलिए आज सॉल्व करते हैं कि CTET 2020 जो एग्जाम 31 जनवरी 2021 को हुआ था उसके मनोविज्ञान के क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं। तो शुरू करते हैं इस सीरीज को इस पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि विविध पृष्ठभूमि के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को, in order to address learners from the diverse background a teacher should. पहले इस प्रश्न को समझिए कि विविध पृष्ठभूमि, डाइवर्स बैकग्राउंड का क्या मतलब होता है। मतलब कि अधिगमकर्ता जो लर्नर है वो विविध पृष्ठभूमि से है, डाइवर्स बैकग्राउंड से है, जिनका किसी का बैकग्राउंड कुछ और है, किसी का बैकग्राउंड कुछ और है, तो उनको एड्रेस करने के लिए, उनको संबोधित करने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए। तो पहला विकल्प है दोस्तों, सभी के लिए मानकीकृत आकलन का इस्तेमाल करना चाहिए, use standard assessment for all. नहीं कर सकते, जब पृष्ठभूमि बैकग्राउंड अलग है तो एक मानक एक स्टैंडर्ड का आप यूज नहीं कर सकते। ये जवाब, ये उत्तर गलत है। अगला विकल्प देखते हैं, ऐसे कथनों का इस्तेमाल करना चाहिए जो नकारात्मक रूढ़िबद्ध धारणाओं को मजबूत, रूढ़िबद्ध और नकारात्मक का हम तो बिल्कुल प्रयोग नहीं कर सकते, तो ये जवाब तो बिल्कुल गलत है। विविध विविधता संबंधित मुद्दों पर बातचीत टालनी चाहिए, नहीं टाल सकते भाई, ऐसे अध्यापक हम नहीं टाल सकते, ये जवाब गलत है। नेक्स्ट, विविध विन्यासों से उदाहरण लेना चाहिए, draw example from diverse setting, सही जवाब। हम जब बच्चों की पृष्ठभूमि बैकग्राउंड विविध है, डाइवर्स है, तो हमें एग्जाम्पल्स क्या करना चाहिए, डाइवर्स लेना चाहिए, विविध लेना चाहिए। तो पहले सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उम्मीद है आपको भी यही डी आपने लगाया होगा। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दूसरा सवाल क्या है, समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है। Problem solving abilities can be facilitated by. आपको कैसे और बेहतर बना सकते हैं समस्या समाधान का क्या मतलब, किसी बच्चे के साथ कोई समस्या आ रही है, कोई प्रॉब्लम आ रहा है, उसको सम, समाधान करें, उसको सॉल्व करने के लिए वो और अच्छा बने, इसको आप कैसे बना सकते हैं, अच्छा कैसे बना सकते हैं। समरूपों का इस्तेमाल, समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ावा देके, इनकरेज यूज ऑफ एनालॉजीज, समरूपों, ये पहला ही जवाब सही लग रहा है, क्योंकि अगर मान लीजिए कोई प्रॉब्लम है, उसी के समान रूप का आप एग्जाम्पल्स दें, उसी के समान रूप के आप क्वेश्चंस दें, तो उसके प्रॉब्लम सॉल्व करने की एबिलिटी और बढ़ेगी और साध्य होगी। ये सवाल, ये जवाब सही लग रहा है, लेकिन अन्य तीन और विकल्प देखते हैं। विद्यार्थियों में डर की भावना पैदा कर, गलत जवाब, आप डर की डर की भावना पैदा करेंगे छोड़ के भाग जाएगा। लगातार अभ्यास और कार्यान्वयन पर जोर देके फोकसिंग ड्रिल, लगातार अभ्यास नहीं करा सकते। किसी प्रॉब्लम को अगर वो नहीं कर पा रहा है तो आप उसको बार बार प्रैक्टिस करा के नहीं करा सकते, आप समरूप का इस्तेमाल करिए। समस्या को हल हेतु अटल प्रक्रिया, अटल प्रक्रिया फिक्स नहीं कर सकते भैया, आप डिफिकल्ट प्रॉब्लम नहीं यूज कर सकते। तो इसी का पहला जो आंसर था समरूपों का इस्तेमाल बढ़ावा देके, that is the right answer. Next move third question.
Which of the following is the most effective method of teaching learning? निम्न में से कौन सा अध्यापन अधिगम का प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? अफेक्टिव मतलब प्रभावशाली कौन सा है? चलिए देखते हैं सीखने के लिए और पढ़ाने के लिए कौन सा सबसे प्रभावशाली माध्यम हो सकता है। आइए, इस प्रश्न का पहला विकल्प है बिना विश्लेषण के अवलोकन करना, ऑब्जर्वेशन विथ, नहीं नहीं भैया, बिना विश्लेषण के आप अवलोकन नहीं कर सकते, गलत जवाब है। दूसरा है अनुकरण, नकल और नहीं, बढ़ावा नहीं दे सकते आप, नकल को बढ़ावा नहीं दे सकते। टीचिंग लर्निंग के लिए आप नकल को बढ़ावा नहीं दे सकते, गलत जवाब है। विषय वस्तु को यंत्रवत याद करना नहीं हो सकता भैया, आप बच्चों से रटा नहीं सकते। Rote memorization of content, no you can't do that, you can't ask children to memorize anything, this is the prohibited, आप बिल्कुल नहीं कर सकते। तो लास्ट विकल्प है संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना, exploration of the relation between concepts, जो कॉन्सेप्ट्स है उसके बीच में आप रिलेशन, आप संबंध खोज के ही टीचिंग और लर्निंग को और बेहतर बना सकते हैं। So that would be a right answer. ठीक है, मैं इसलिए इस चीज़ को एक्सप्लेन कर रहा हूँ क्योंकि सी टेट और यूपी टेट में मोस्टली पेडागॉजी के क्वेश्चन जो आते हैं, I am so sorry, psychology के जो क्वेश्चन आते हैं वो इसी प्रकार के होते हैं। आपको उसको सोच विचार करके ही जवाब निकालना पड़ेगा और यकीन मानिए अगर इस तरीके से खुद से बात करके आप जवाब निकालते हैं तो 30 में 30 कंफर्म आएगा। चलिए अभी तो शुरुआत है, आगे बहुत साथ में पढ़ना है। हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, छठा क्वेश्चन। एक अध्यापिका को दिए गए किसी कार्यकलाप में छात्रों को विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए, क्योंकि a teacher should analyse the various errors made by student on a given task. एक टास्क एक अध्यापिका ने दिया किसी बच्ची को और उसके एरर को एनालाइज करना चाहिए, विश्लेषण करना चाहिए। क्यों करना चाहिए भैया? इसके आधार पर वह ज्यादा त्रुटि करने वाले छात्रों को दूसरे छात्रों से अलग कर सकते। ना ना ना, गलत बात है, अलग नहीं कर सकते, ये गलत जवाब है। आप ऐसे ही करेंगे, ये गलत जवाब, अलग नहीं कर सकती। दूसरा, अधिगम केवल त्रुटियों के संशोधन पर निर्भर है। ये बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन विकल्प दिया है और बहुत ही स्मार्टली जिसने भी पेपर सेट किया ना, बहुत ही स्मार्टली पेपर सेट किया। यहाँ पे लिखा है कि अधिगम केवल त्रुटियों के संशोधन पर निर्भर करता है। मैं कहता हूं कि अधिगम सीखना जो है त्रुटियों के संशोधन पर निर्भर करता है। Learning is the slowly based on the co correction of the errors. अब देखिए, आपकी त्रुटियां जितनी संशोधित होगी आप उतना ही ज़्यादा सीखेंगे। आपके एरर जितने ही संशोधित होंगे, आपके एरर जितने ही करेक्ट होंगे, आप उतना ही ज़्यादा सीखेंगे। ये बिल्कुल सही विकल्प है, लेकिन एक वर्ड का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है, अधिगम केवल, अधिगम केवल लर्निंग आई मीन त्रुटियों के संशोधन। तो इसी चीज यही इसको गलत बताता है। अधिगम केवल त्रुटियों के संशोधन पर नहीं निर्भर करता, अधिगम आपकी अभिप्रेरणा पर निर्भर करता है, अधिगम आपके परिवेश पर निर्भर करता है, अधिगम आपके प्रैक्टिस पर निर्भर करता है। There are so many things on which the learning depends. But यहाँ क्या लिखा है, अधिगम केवल त्रुटियों के, इसलिए यह जवाब गलत हो जाएगा। नेक्स्ट मूव करते हैं। इसके आधार पर वह दंड की, दंड जहां दंड आ गया दंड की मात्रा को निर्धारित कर सकती है, ये गलत जवाब होगा। इसीलिए इसका सही विकल्प होगा कि त्रुटियों की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है। Understanding of error are meaningful in the teaching learning process. तो ये आपका सही विकल्प होगा कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के लिए त्रुटियों की समझ अर्थपूर्ण है, तो ये सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, सातवां क्वेश्चन है, motivation sorry motivation to learn can be sustained by, अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है। बड़ा मजेदार क्वेश्चन है कि अभी देखिए एक चीज देखिए कि कैसे क्वेश्चंस आए हैं, अगर आप समझ के करेंगे ना, खुद से बातें करके करेंगे, आसानी से आप तीस में तीस कर जाएंगे। अब बस मेरे साथ बने रहिए। अगला सवाल देखिए कि सातवां, कि अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है, मोटिवेशन को किस प्रकार आप कायम रख सकते हैं। बच्चों को बहुत आसान क्रियाकलाप, सेम वही चीज, बहुत आसान भी नहीं कर देना है बच्चों के लिए। आप आसान कार्य करा सकते हैं लेकिन बहुत आसान भी नहीं कर सकते, ठीक है। बहुत आसान कर देंगे तो फिर उनको सीखेंगे कैसे। यंत्रवाद, फोकसिंग ऑन the rote नहीं कर सकते भैया, मेमोराइजेशन तो हम कर ही नहीं सकते, याद नहीं कर। पनिशिंग द चाइल्ड बिल्कुल नहीं, पनिशमेंट नहीं दे सकते, दंड नहीं दे सकते। ओके, प्रवृत्ता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर, focusing on the mastery oriented goals, बहुत ही अच्छा विकल्प है। पहले इसको चीजों को समझ जाइए दोस्तों। यहाँ पे बीएड के विद्यार्थियों के साथ एक और समस्या है कि कभी-कभी ऐसे हिंदी यूज कर दिया जाता है जिसको समझना मुश्किल है। यहाँ पे लिखा है कि प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देके, focusing on the mastery oriented goal, इसका क्या मतलब है? प्रवीणता अभिमुखी, आप आगे के लक्ष्यों को जोर देके, क्योंकि अभिप्रेरणा, आप जैसे कि कुछ ऐसा करो तो अपनी लाइफ में ये बन जाओगे, कुछ ऐसा करोगे तो अपनी जिंदगी में ये बन जाओगे, तुम्हें यहाँ तक नहीं रहना, तुम्हें आगे तक जाना है, तुम सी टेट कर रहे हो, तुम्हें सुपर टेट करना है, तुम्हें मास्टर बनना है, हायर लेवल के टीचर। तो जब हम आगे के लक्ष्यों पर जोर देंगे तो वो क्या होगी भाई, अभिप्रेरणा को हम जारी रख सकते हैं, कायम रख सकते हैं। तो लास्ट विकल्प बिल्कुल सही है, बहुत टिपिकल हिंदी यूज कर दिया था इसलिए शायद थोड़ी सी कंफ्यूजन होगी। तो last one is the correct answer, focusing on the mastery oriented goals, प्रवृत्ता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देंगे, तो ये विकल्प सही है। इस वीडियो को अब खत्म करेंगे, बस दो तीन और क्वेश्चन देख के आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं कि सेम शर्मिंदगी, शर्मिंदगी क्या है? बच्चों को अधिगम हेतु अभिप्रेरित करने के लिए, अरे बिल्कुल नहीं, बच्चों को अगर हम शर्मसार कर देंगे, शर्मिंदा कर देंगे तो वो तो कॉलेज छोड़ के भाग जाएगा, स्कूल छोड़ के भाग जाएगा। तो बच्चों को अधिगम हेतु अभिप्रेरित करने के लिए बहुत बिल्कुल नहीं है भैया, बिल्कुल भी प्रभावशाली नहीं है। Okay, should generate frequently in teaching learning process के भाव में अध्यापन अधिगम प्रक्रिया में बारंबार पैदा करना चाहिए, नहीं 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 कर सकते आप, शर्मिंदगी नहीं कर सकते। हैज नो रिलेशन टू का संज्ञान से कोई संबंध नहीं, ऐसी बिल्कुल बात नहीं। संज्ञानात्मक पक्ष क्या होता है, आपके मस्तिष्क पे डिपेंड करता है, आपका कॉग्निटिव डिपेंड करता है। तो शर्मिंदगी आपके संज्ञानात्मक पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करता, ये गलत बात है। आप उसको शर्मिंदगी तो वो मेंटली डिप्रेस हो जाएगा, तो ये विकल्प बिल्कुल सही नहीं होगा। नेक्स्ट देखते हैं, का शर्मिंदगी का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, बिल्कुल सही जवाब। आप उसको अगर शर्मिंदा कर देंगे तो उसके दिमाग पे एक नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा, तो यही जवाब गलत है, सॉरी यही जवाब सही है, option number D, that is शर्मिंदगी can have a negative impact on the cognitions का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। तो ये हो गया सही जवाब दोस्तों।
नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, ओके, अधिगम का संरचनात्मक विचार यह सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना है। ज्ञान की संरचना, constructive views of learning suggest that children dash construction of their own knowledge. अधिगम का संरचनात्मक विचार यह है सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में, ज्ञान की संरचना में क्या सुझाव है, आइए देखते हैं, विकल्प देखते हैं। बच्चों की सक्रिय भूमिका निभाते हैं, ये तो यही सही लग रहा है भाई। संरचनात्मक मतलब वो बच्चे जो ज़्यादा आई मीन कंस्ट्रक्टिव कार्य करने में, जिसमें प्रैक्टिकल कार्य, कुछ बनाने में, कुछ जोड़ने में, इसमें वो ज़्यादा बिलीव करते हैं, ऐसे बच्चों को हम कहते हैं कि उनके अंदर कॉग्निटिव भाव ज़्यादा है, संरचनात्मक कार्य करने की क्षमता ज़्यादा है। तो बच्चों सक्रिय, बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं, यही विकल्प सही लग रहा है, यही टिक मार देते हैं, बाकी विकल्प हम देख लेते हैं। बच्चों को पूर्ण रूप से पाठ्य पुस्तक नहीं, नहीं है, पूर्ण रूप से पाठ्य पुस्तक पर निर्भर नहीं करता। बच्चों की भूमि, बच्चों की कोई भूमिका नहीं होती, गलत बात है। संज्ञानात्मक पक्ष में बच्चों की भूमिका होती है। बच्चे पूर्ण रूप से वयस्कों पर निर्भर करते नहीं, नहीं। कंस्ट्रक्टिव का मतलब ही कि वो बच्चे जो खुद से कुछ करने में मजा आता हो, जैसे कुछ बच्चे होते हैं ना जिनको पढ़ाई में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता, लेकिन आप उसको कुछ करने के लिए, जैसे स्काउट गाइड हो गया या फिर कोई आई मीन टास्क या पेंटिंग या कुछ बनाना हो, तो उसमें उनका दिमाग ज़्यादा चलता है। तो इसमें क्या भाई, बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं, that would be a correct answer. Next move करते हैं दसवें क्वेश्चन की तरफ। Which of the following belief is a good for learning. अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है? कौन सी धारणा उपयुक्त है अधिगम के लिए यानी सीखने के लिए? प्रयासों से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्यों नहीं पड़ता? फर्क पड़ता है, गलत जवाब है। असफलता अनियंत्रित नहीं, आप असफलता को रोक सकते हैं, बहुत हद तक असफलता को रोक सकते हैं, ये जवाब गलत होगा। योग्यता सुधार्य है, योग्यता को आप सुधार कर सकते हैं। एबिलिटी इज इम्प्रूवेबल, आप अपनी योग्यता को बढ़ा सकते हैं अब परिश्रम से, मेहनत से, योग से, लगन से, अभिप्रेरणा से, मोटिवेशन से। There are so many factor that can improve your ability. तो ऑब्वियस सी बात है, ये सवाल, ये जवाब बिल्कुल सही है कि एबिलिटी इज इम्प्रूवेबल, योग्यता सुधार्य है। डी ऑप्शन तो गलत होगा कि योग्यता अटल है, एबिलिटी फिक्स्ड है, तो ये जवाब बिल्कुल गलत है। तो दोस्तों ये 10 प्रश्न हो गए। इस वीडियो में हम यही खत्म करेंगे 10 प्रश्न को। मेरी एक छोटी सी कोशिश थी कि इस सीरीज को शुरू किया जाए और फिर आपके फीडबैक और आपके रिप्लाई पे ये डिपेंड करेगा कि ये चीज़ें कहाँ तक जाएंगी। तो CTET 2020 का, यानी कि जो एग्जाम जनवरी 2021 में हुआ था, उसके पूछे गए ये 10 प्रश्न थे। मैंने अपने तरीके से आपको समझाने की कोशिश करी। इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। लास्ट में इसके सेकंड पार्ट या इसके आगे की वीडियो आपके कमेंट और आपके लाइक्स पे डिपेंड करती है। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छा लगा, चीज़ें समझ में आई, एक चीज़ का मेरा वादा है कि सीटेट का और यूपी टेट, ये जो मनोवैज्ञानिक प्रश्न है ना, वो एक दूसरे से डिस्कस करके ही पढ़ा जा सकता है। आप रट के पढ़ेंगे, यकीन मानिए नहीं पढ़ पाएंगे। जब आप ऐसे डिस्कस कर लेंगे, जब ऐसे सवाल आएगा ना आपको एग्जाम्स में, तो बिल्कुल वही बातें याद आएंगी और आप आसानी से बहुत अच्छे नंबर कर सकते हैं। तो टारगेट तीस आउट ऑफ तीस, थर्टी आउट ऑफ थर्टी के इस टारगेट सीरीज़ को हम शुरू करें या ना करें, इसको आगे करें या ना करें, ये आपके लाइक और कमेंट्स पर डिपेंड करता है। तो अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आई हो, मेरा बताया तरीका पसंद आया हो, क्वेश्चन समझ में आ रहे हो, तो आप प्लीज़ लाइक करके और नीचे कमेंट में फीडबैक फीडबैक देके आप मुझे मोटिवेट कर सकते हैं कि मैं इस सीरीज़ को जारी रखूं या ना रखूं। और यकीन मानिए मुझे इस चीज़ की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आपके मोटिवेशन और आपके फीडबैक से मैंने अपनी काफ़ी वीडियोज़ की क्वालिटी इंप्रूव करी है, टीचिंग क्वालिटी इंप्रूव करी है और आगे भी करूँगा। So please give feedback in the comment box, do like, and if you really like this series you can share to the other friends. And if you haven't subscribed my channel, it's my humble request to please click on the red subscribe button and stay connected with me. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।